सभी स्टूडेंट एकदम ध्यान से देखें सिलेबस क्या है और सिलेबस को किस तरीके से आपको करके जाना है। मैं इनफैक्ट कोशिश करूंगा जो आसान चैप्टर है उसके टॉपिक्स भी बता दूं कि इस चैप्टर में से, क्योंकि मैंने एक तो आपको मैं सारा चैप्टर बता दूंगा, कई बार मैं बता चुका हूं, लेकिन हर बार ना करने का, क्योंकि डेज के हिसाब से मैं बताता हूं। आज तारीख हो गई कितनी, चार, और सत्रह को एग्जाम है, कुछ का इक्कीस से बाईस है, मैं सत्रह को मान लेता हूं, तो दस दिन बारह दिन है वैसे आपके पास, लेकिन मैं दस दिन मान के चलूंगा और सारा स्ट्रेटेजी मैं दस दिन, अगर आप इस चीज को फोकस करते हो, इस चीज को आप कर लेते हो तो आपका एग्जाम बहुत अच्छा चला जाएगा। अगर आप अभी भी सोचते हो कि टाइम है कर लेंगे, एग्जाम से एक दिन पहले देख लेंगे जो सेमेस्टर वन में गलती की थी, तो फिर आपको दिक्कत होगी। अगर मैं बात करूं corporate account की, मैं चैप्टर को उसी सीक्वेंस में लिखूंगा, जिन बच्चों ने कर लिया है वो रिवीजन करें उस सीक्वेंस में, जिन्होंने नहीं करा वो उस सीक्वेशन में उसको उस सीक्वेंस में पढ़ना स्टार्ट कर दें, ठीक है। पांच यूनिट है हमारे। सबसे पहले मेरे हिसाब से स्टूडेंट को जो चैप्टर पिक करना चाहिए, हम उस पर फोकस नहीं कर रहे हैं। इस वीडियो के अंदर हम ये देखेंगे कि हम स्कोर अच्छा कर पाए। अगर मैं बोलूं कि पूरा सिलेबस खत्म कर लोगे दस दिन में तो नॉट पॉसिबल। हम उस सेलेक्टिव अप्रोच को करें कि हमारा स्कोर अच्छा हो जाए। अब स्कोर अच्छा होने से मतलब क्या है, सबसे पहले आप रिकंस्ट्रक्शन चैप्टर करें। सर ये चैप्टर आपका फिफ्टीन मार्क्स का आएगा, रिकंस्ट्रक्शन, ठीक है ना। और रिकंस्ट्रक्शन चैप्टर बहुत आसान है, इसके लिए थोड़ी बहुत शेयर्स की नॉलेज होनी जरूरी है। हाँ, जो बच्चा कहता है कि सर हमें शेयर्स की नॉलेज है ही नहीं, कुछ आता ही नहीं, बिल्कुल जीरो है, वो ये चैप्टर को पहले ना करे, ठीक है। और सर इस चैप्टर को करने में कितना टाइम लगना चाहिए मेरे हिसाब से, और मैं एनालिसिस करूं तो maximum to maximum one and half day, और एक दिन में भी इजीली हो जाएगा, क्योंकि आप जब एक घंटे की इसकी क्लास देख लेते हो ना तो आपको समझ में आती है कहानी क्या है इसके अंदर और इसमें कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है। क्योंकि पिछली बार बच्चे जो कॉर्पोरेट का भी पेपर हुआ था सेमेस्टर चार में, सरेंडर ऑफ शेयर्स का क्वेश्चन पूछ लिया गया था, तो बच्चों ने बोला सर वो तो सबसे लास्ट का टॉपिक था, हमें लगा नहीं आएगा, हमने छोड़ दिया। तो सरेंडर ऑफ शेयर्स का क्वेश्चन जरूर करके जाएं इसमें, सरेंडर ऑफ शेयर्स का टॉपिक, इसमें शेयर्स का टॉपिक बता दूं, सरेंडर प्लस आप रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट बनाएं और प्लस बैलेंस शीट। अगर मैं बोल रहा हूं आसान चैप्टर है और इतना टाइम लगेगा तो ये तीनों चीजें करनी जरूरी है। और मैंने फोल्डर के अंदर बैलेंस शीट से रिलेटेड स्पेसिफिक इस इसी चैप्टर के अंदर डाल दिया है और इनफैक्ट स्टार मार्क भी कर दिया कि भाई इसके अंदर से ये ये टॉपिक तो करके जाओ, छोड़ना नहीं है आपको। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर एक तरीके से। दूसरा कौन सा चैप्टर करना है सर दूसरे नंबर पे? मैं उन चैप्टर के ऊपर मार्क कर रहा हूं जो कि आपको करने छोड़ने नहीं है। That is final account. Sir ये क्वेश्चन भी 15 मार्क्स के आएंगे आपके एग्जाम में। सर फाइनल अकाउंट को करने में कितना टाइम लगेगा? It will be take time, लेकिन अब आपको मैं ज्यादा टाइम बता भी नहीं सकता कि भाई 10 दिन में कर लेना फाइनल अकाउंट, तब तो कुछ बचा ही नहीं। आपको हार्डली 2 टू 3 डेज में कवर करके चलना है। 2 टू 3 डेज में फाइनल अकाउंट हर एक बच्चा करे। और एग्जाम से पहले मैं बताऊंगा कि कौन सा पहले अटेम्प्ट एग्जाम में सबसे लास्ट में करना है इसको। अभी पहले कर लो, अटेम्प्ट लास्ट में करना है। इसके अंदर सिंपल है, profit statement, profit and loss जिसे हम बोलते हैं, एंड बैलेंस शीट। यकीन मानना इस चैप्टर में ना आपको कोई ऐसा एडजस्टमेंट है नहीं जो कि नहीं आता। जो आपने 11th में सीखा, जो सेमेस्टर 1 में सीखा, वही सेमेस्टर 2 में। बस इसमें फॉर्मेटिंग और अमाउंट भरने की सारी कलाकारी है जो कि आपको सीखना पड़ेगा। वीडियो ऑलरेडी डाला हुआ है, हर चीज के ऊपर नाम लिख दिया गया है फोल्डर के अंदर। नंबर 3 पे सर आप करें वैल्यू ऑफ गुडविल, सॉरी पहले cash flow statement. Cash flow statement sir इसमें से भी आपके क्वेश्चंस आएंगे, मान के चल रहा हूं मैं 10 मार्क्स तक के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सर कितने दिन में? ये भी आपका लगभग लगभग 2 दिन ले लेगा। मैं उन बच्चों के लिए कह रहा हूं जिन्होंने कहा सर अभी तक पढ़ा नहीं और होप छोड़ दिया है कि सर अब अगली बार देंगे, छोड़ देते हैं, बहुत महंगा पड़ जाएगा आपको। इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ आपका इनडायरेक्ट मेथड सिलेबस का पार्ट है। इसके अंदर क्या है आपका topic? Operating activity plus investing activity plus financing activity plus कोई था क्या, financing activity plus financing activity.
क्लियर होगा कि मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूं, समझ पा रहे हो? इसी सीक्वेंस में उठाइए। नंबर चार पे आप चैप्टर उठाइए value of goodwill, exactly twelfth वाला है सर, एग्जैक्टली ट्वेल्थ वाला, बस इसमें कैपिटल एम्प्लॉयड का पोर्शन चेंज होता है। एन्युटी मेथड वाला भी कराया था, कुछ था ही नहीं, आपने देखा होगा। पूरा करिए सर। मेरे से पूछोगे सर ये कितने मार्क्स का, टेन मार्क्स का क्वेश्चन आएगा और सर ये वन डे में कंप्लीट करना है आपने, वन डे में कंप्लीट करना है सर। इसमें बेसिकली तीन मेथड्स हैं, एक आपका एवरेज प्रॉफिट, एक सुपर प्रॉफिट, एक कैपिटलाइजेशन। सारा करना पड़ेगा, एग्जामिनर कुछ भी पूछ लेता है, लेकिन इंपॉर्टेंट होता है इसके अंदर एवरेज प्रॉफिट विद एडजस्टमेंट वाला, जिसके अंदर हमने देखा था डेप्रिसिएशन आगे पीछे हो रहा था, वैल्यूएशन ऑफ स्टॉक वगैरह देखा था, और एक कैपिटलाइजेशन वाला ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नंबर पांच पे इसी के साथ के साथ आपको करना है वैल्यू ऑफ शेयर्स। इसमें से भी ये बीस नंबर का चैप्टर है, ये थर्ड यूनिट है। ये अगर मैं बात करूं तो ये वाला हमारा, सॉरी हाँ ये थर्ड यूनिट है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, हाँ ये फोर्थ यूनिट का है। यूनिट भी लिख देता हूं किस यूनिट में है ताकि आपको पता चल जाएगा। ये फोर फोर्थ यूनिट का चैप्टर है और ये दोनों थर्ड। बच्चों ने ना सेकंड यूनिट का, बच्चों ने पूछ पूछ के सर कैश फ्लो स्टेटमेंट तो हमारे एसओएल के बुक में है ही नहीं। भाई उसके अंदर नहीं डाला तो गलती क्या है? आप सिलेबस में देखिए, वहां पे लिखा हुआ है clearly including cash flow statement and ratio analysis भी है, ठीक है ना। तो वो बच्चे कई बार कंफ्यूज होते हैं। और ये किस यूनिट का है सर? थर्ड का। और छठा लगे हाथ वैल्यू एडिट भी कर लीजिए। करना क्या, कर लिया आपने वैल्यू एडिट तो कर लिया, अभी कुछ नहीं था एक दिन का। इसमें से क्या रहेगा सर? फर्स्ट टाइम आया है, डिपेंड ऑन du. सर इसको भी करने में कितना टाइम लगेगा? One day. और जो बच्चे कर चुके हैं सर, एक दो तीन, तीन चैप्टर एक दिन में रिवाइज करें जो कर चुके हैं, फिर तीन चैप्टर इस तरीके से, इस तरीके से रिवीजन। जितना फ्रिक्वेंटली करोगे रिवीजन उतना बेटर रहेगा। अब मार्क्स की बात करूं तो देखो पंद्रह पंद्रह तीस, तीस और दस, तीस और बीस पचास और दस साठ। अगर इतने चैप्टर कर लेते हो तो पचास साठ नंबर तो आ ही गए आपके, नब्बे का पेपर आएगा आपका, पचास साठ तो हो ही गया, पास तो वैसे ही बच्चा हो गया।
सेवन नंबर पे अब आपको जो पिक करना है वो यूनिट नंबर वन से कुछ चैप्टर बोलूँगा, वो ज़रूर करके जाना आएगा। रिडम्पशन ऑफ़ प्रेफरेंस शेयर, लगे हाथ आप बोनस भी कर लेना और लगे हाथ बीबी यानी बाय बैक ऑफ़ शेयर्स, तीनों सर, क्योंकि ये तीनों मिक्स करके एक क्वेश्चन बनेगा आपका, तीनों मिक्स करके एक क्वेश्चन बनने वाला है, इस बात का ध्यान रखिएगा। सर कितना टाइम लगेगा इसमें भी? Max to max two days, max बोल रहा हूं टू डेज, लेकिन मैं करने का मतलब समझ रहे हो क्या मैं बोलना चाह रहा हूं? आप बैठो, रजिस्टर निकालो, रजिस्टर निकालने के बाद एक एक सवाल को करके देखो। ऐसा नहीं कि आंसर देख लिया या पहले वीडियो में देखा था। बहुत सारे बच्चों की क्या कंप्लेंट आती है, सर मैंने वीडियो में तो देख लिया था, सब कुछ समझ में आ गया, अब तो समझ मतलब भूल गया मैं तो सारा। तो आपको देखना है, समझना है, करना है, तब आप मानना कि हो गया डन। और भले ही एक चैप्टर छूट जाए, लेकिन जो किया है उसमें से कुछ नहीं छूटना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। नहीं तो आप आधा आधा सवाल करके आओगे, आपको कोई फायदा नहीं है फिर उसमें एग्जाम में। यूनिट वन, ये पंद्रह नंबर का मैक्सिमम चांसेस है कि ये फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा इसमें से, फिफ्टीन मार्क्स का। सर ये तीनों टॉपिक्स बता दिए हैं, और इसके अंदर अगर आप पूछते हैं सर टॉपिक्स कौन सा है जिसके अंदर इक्वेशन में शेयर निकालते हैं, share holder can not trace वाला है जिसमें प्रेफरेंस शेयर होल्डर पैसे नहीं लिया जाता, ये पॉइंट इसके अंदर इंपॉर्टेंट रहता है। अब डेज की कैलकुलेशन करते हैं तो हमारे मान लेते हैं दो दिन, दो चार दिन, दो छह, सात, आठ और ऑलमोस्ट दस दिन हमारे खत्म। अब कौन-कौन से टॉपिक्स रह गए हैं जो कि हमने छोड़ रखे हैं और जिसे कर ले तो और बेनिफिट मिल जाएगा। अब उठा लीजिए unit number five, that is theory, जिसके अंदर है आपका एनुअल रिटर्न क्या होता है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या होता है, सीएसआर क्या है, थ्योरेटिकल पार्ट है, थ्योरेटिकल तो आपको याद करना पड़ेगा, वो जल्दी कर सकते हैं। सर ये भी बीस नंबर का है। अगर आप इतने चैप्टर, मैं देखो फिर से मैं कहूँगा जो बच्चे सारा चैप्टर फॉलो कर रहे हैं वो पूरा करके जाएँ। जिन बच्चों का टारगेट 90 यानी पूरे मार्क्स लाने का है, या जो बच्चा सोच रहा है कि कम से कम 85 तो लेके ही आऊँगा परसेंटेज अच्छे करने के लिए, उसके लिए कोई चॉइस नहीं है। मैं उन बच्चों के लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ जो कि अभी पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं या फिर अभी तक नहीं कर पाए थे या फिर समझ में नहीं आ रहा पहले कौन सा चैप्टर पिक करें।
उसके लिए है ये, ठीक है। तो ये चैप्टर करेंगे आप, मार्क्स काउंट कर लीजिए, पंद्रह पंद्रह तीस दस चालीस पचास साठ सत्तर और पिछहत्तर अस्सी नब्बे नंबर का पेपर हो जाता है। इसमें कई बार ना कुछ गुंजाइश होगी, ठीक है, इसमें कई बार और या फिर मान लेते हैं ये पांच का आ गया या दस का आ गया, कुछ यहाँ पे गुंजाइश रहेगी। ये बीस नंबर का यूनिट है, ये भी बीस नंबर का यूनिट है, चालीस नंबर का, तो ये बहुत इजीली, और आप इसको पकड़ लो पहले, जिसे जिसने कुछ नहीं पढ़ा ना, कुछ नहीं किया, बारहवीं पढ़ रखी है ना, अच्छे से कर रखी है, ये यूनिट और आठवें यूनिट को उठा लो, चालीस नंबर यहां से स्कोर हो जाएंगे। चालीस और पंद्रह यहां से हो गए, चालीस और पंद्रह कितने हो गए, पचपन नंबर, ठीक है। तो ओवरऑल आप देखो तो पंद्रह पंद्रह तीस, तीस दस चालीस दस पचास दस साठ, साठ और बीस अस्सी और पंद्रह पिचानवे हो गए। लेकिन इसमें कुछ में ऊपर नीचे नंबर हो जाएगा, जहां मैंने पंद्रह लिखा है हो सकता है मे बी उसको दस का कर दे, पेपर इसी पे डिजाइन होगा। सर फिर बाकी के चैप्टर छोड़ देंगे, बाकी के चैप्टर और में होंगे ना आपके, एमेलगमेशन आपको और में मिलेगा ना। और जिन बच्चों को भाई पूरे मार्क्स लेने हैं वो इस चैप्टर को जरूर करें, बिल्कुल भी ना छोड़ के जाएं। इधर मैं मार्क कर देता हूं, दैट इज एमेलगमेशन। और बहुत बच्चों ने कर रखा है, देखो जिन बच्चों को एमेलगमेशन आता है, कर रखा है, वो क्यों छोड़ के जाएगा, करो भाई। मैं तो उनके लिए बोल रहा हूं जिन्होंने नहीं करा, तो मैं बोलूंगा अभी भाई एग्जाम में अभी रहने दो, दस दिन में चैंपियन बनने की जरूरत नहीं है, आप अभी सिर्फ ये पढ़ के चले जाओ। Sir underwriter, sir share capital, ये वो चैप्टर थे। सर इसॉप, सर ये वो चैप्टर्स थे जिसके अंदर बहुत अच्छे से स्टार्टिंग से जिन्होंने कर रखा होगा, अंडरराइटर तो अभी किया था, टेस्ट भी लिया था, शेयर कैपिटल आपका ट्वेल्थ वाला ही है एग्जैक्टली, कोई भ्रम मत पालना कि ऐसा होगा वैसा होगा। इसॉप मैं एक बार दोबारा कर दूंगा वन शॉट में, एमेलगमेशन भी करवा रखा है। तो मेरे हैंड से पूछोगे सर आप सिलेबस कब खत्म करोगे, तो मेरे हाथ से सिर्फ थ्योरी का पार्ट रह गया जो मुझे समझाना है, पढ़ना है वो, तो उसको मैं कोशिश कर रहा हूं नोट्स टाइप करा के एक बार स्लाइड बना के अच्छे से करा देता हूं मैं। बाकी चैप्टर आपने करना है। पास होने के लिए ये चैप्टर करें। अब चॉइस में क्या रहेगा, एमेलगमेशन के चॉइस में रिकंस्ट्रक्शन 90% आता है, लेकिन यहां पे धोखा ये कर देते हैं कि एमेलगमेशन 15 नंबर का दे देंगे और रिकंस्ट्रक्शन ऑप्शन में 10 नंबर और उसमें 5 नंबर की थ्योरी चिपका देंगे, ये काम करेंगे, ठीक है ना। फाइनल अकाउंट में कर देंगे, फाइनल अकाउंट का पूरा 15 का, उसके ऑप्शन में कैश फ्लो दे दिया, शायद उसमें कुछ थ्योरी का हेर फेर होगा।
और थ्योरी क्या आएगा, ऑलरेडी कंटेंट में डाला हुआ है, मैं थ्योरी आप सभी को भी बता दूंगा, जो बच्चे ऑफलाइन है मैं बता दूंगा, उस थ्योरी से बाहर ज्यादा कुछ पूछा नहीं जाता, वही थ्योरी आएगा। और हो सकता है मे बी पंद्रह पंद्रह नंबर जो बोला है ना मैंने, तो ऐसा हो सकता है कि रिकंस्ट्रक्शन का दस का क्वेश्चन, पंद्रह का रिकंस्ट्रक्शन से रिलेटेड थ्योरी, फाइनल अकाउंट का दस का क्वेश्चन, वैसे फाइनल तो पंद्रह का ही आना है, कैश फ्लो का हो सकता है दस का क्वेश्चन आ जाए या फिर पांच का थ्योरी, इसके अंदर आपके पांच नंबर का थ्योरी, और में ना वो मिक्सिंग कर देंगे बहुत ज्यादा, तो उसकी गारंटी नहीं ले सकते। लेकिन हाँ, इतने चैप्टर कर लेने के बाद आपको पास होने से, पास होने की बात नहीं कर रहा, अच्छे मार्क्स लाने से कोई नहीं रोक सकता, पास तो दूर की बात हो गई। इतने चैप्टर आप करते हो तो अच्छे मार्क्स लाने से कोई नहीं कर सकता। अब बच्चा कहता है सर सिर्फ पास होने वाला भी बता दो एक, तो भैया आप एक यूनिट नंबर थ्री कर लो, यूनिट नंबर फाइव कर लो, पास हो जाओगे आप। लेकिन फिर इसके अंदर ये जो बच्चा ये बोल रहा है सर सिर्फ पास होने वाले बता दो, तो इसका मतलब वेरी क्लियरली समझ पाओ कि उस बच्चे ने स्टडी पे मन ही नहीं है उसका। जब स्टडी पे मन नहीं है तो अगर चालीस नंबर की यूनिट है तो हाउ कैन गेट के चालीस में से चालीस आप ले आओगे, वो भी तो पॉसिबल नहीं है। तो मैं बोलूंगा जो बच्चा ये कर ले, इसके साथ आप ऑप्शन लेके चलो। जो बच्चा नहीं बोल रहा है कि पास होने के लिए, तो एक ये वाला यूनिट ले ले तीन पांच और एक रिकंस्ट्रक्शन कर ले, बहुत आसान चैप्टर है, पास हो जाएगा वो बच्चा, ठीक है ना। तो होपफुली आपको ये वाला पूरा का पूरा फॉलो करना है। वीडियो जरूर लंबी है, लेकिन आपको इसी के अकॉर्डिंग प्लानिंग बना के सब कुछ फॉलो करोगे, पेपर अच्छा चला जाएगा। अगर आप लापरवाही करोगे पेपर रुक जाएगा आपका, इतना ध्यान रखना। आप क्वेश्चंस पेपर में पहले बात करेंगे एग्जाम से पहले कि how to attempt paper, क्योंकि हर क्वेश्चंस को सिलेक्शन भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली चीज है। आपने मान लेते हैं पहले ही बैलेंस शीट वाला अटेम्प्ट करा तो फिर तो तीन घंटे में एक ही क्वेश्चन करोगे। तो कौन सा क्वेश्चन पहले सेलेक्ट करके कर लेना चाहिए, वो भी एक ट्रिक होता है। ऑल्दो करना आपको अपने एग्जाम में जो आसान लगेगा, लेकिन फिर भी मैं समझाऊंगा कि ये ये ऐसे ऐसे फॉलो करके चलना, वो एग्जाम से पहले बात करेंगे, ठीक है। अगली क्लास के अंदर रिवीजन के लिए मैंने कहा सीक्वेंस जो दिया है फटाफट रिवीजन करो। रिवीजन वाले बच्चे पांच दिन में पहले पूरा रिवीजन, अगले पांच दिन में दोबारा रिवीजन। जो कोशिश कर रहे हैं कि हम अस्सी से पचासी लाएंगे, और उनको रिवीजन अगर पहले से अच्छे से पढ़ा हुआ है तो उनको तो बस रजिस्टर पलट के देखना है, रजिस्टर को देखना है इसके आंसर्स कैसे आते हैं। जिस क्वेश्चन में आप रुक गए उस क्वेश्चन को आपको क्या करना है, फटाफट से वीडियो में देख के और फटाफट। और बकायदा मैं एक और चार्ट, रिवाइज चार्ट बना दूंगा जिसमें यह बता दूंगा कौन से क्वेश्चन कौन सी वीडियो में मिलेगा जिसमें आपको देखना नहीं पड़ेगा।